हेलो बच्चों, आप सभी बच्चों का DEV CLASSES में स्वागत है। आज हम आपको बताने जा रहे हैं क्लास टेंथ के अनसॉल्व पेपर के बारे में। अनसॉल्व पेपर में आपका जो पेपर आता है उसमें तीन खंड होते हैं। पहला होता है फिजिक्स और दूसरा होता है केमिस्ट्री, तीसरा होता है आपका बायोलॉजी। तो इनमें से हम 2012 का सेट नंबर वन आपका बायोलॉजी पार्ट बताने जा रहे हैं और बाकी केमिस्ट्री फिजिक्स आपके हो चुके हैं। चलिए देखिए, इसमें से देखते हैं कि पहले बहुविकल्पी होते हैं, उनमें से कौन सा सही है। पहला है, निम्नलिखित में से किस हार्मोन्स की कमी से मधुमेह मधुमेह रोग होता है? यानी ये हार्मोन्स दिए हुए हैं, इनमें से पूछ रहा है किस हार्मोन्स की कमी से मधुमेह, आप जानते होंगे जिनको डायबिटीज बोलते हैं, वही है कि मधुमेह रोग होता है। यानी इसमें गैस्ट्रिन हार्मोन्स है, थायरॉक्सिन हार्मोन्स है और पैराथार्मोन हार्मोन्स है। तो आप जानते होंगे कि ये गैस्ट्रिन हार्मोन्स भी नहीं है इसमें, और दूसरा इसमें है ये थायरॉक्सिन, ये थायराइड ग्रंथि के कारण होता है, पैराथार्मोन भी नहीं होता। इसका राइट आंसर होगा इंसुलिन हार्मोन्स। क्या होगा? इंसुलिन हार्मोन्स की कमी से मधुमेह रोग हो जाता है, डायबिटीज जिसे आप बोलते हैं, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। इनमें से कौन सा जो बच्चे नए हों वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, क्योंकि इस समय आपके स्कूल कॉलेज बंद चल रहे हैं, तो सभी बच्चे घर में ही बैठ करके ऑनलाइन स्टडी जारी रखें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें, लाइक करें। और आपको इसमें अगर कोई समझ में ना आए तो कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स के माध्यम से पूछ सकते हैं, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। इसमें है पृथक्करण का नियम प्रस्तुत किया था, यानी मेंडल ने तीन नियम दिए थे। कितने दिए थे? तीन नियम दिए थे। मेंडल ने तीन नियम दिए थे, प्रभाविता का नियम, पृथक्करण का नियम और स्वतंत्र अभिवन का नियम। तो इसमें ऑप्शन है चार्ल्स डार्विन ने दिया था, हुआंगो डिवरीज ने दिया था, रॉबर्ट हुक ने और जॉन ग्रेगर मेंडल ने। तो इसमें से ये पूछ रहा है कि पृथक्करण का नियम किसने दिया था, तो पृथक्करण का नियम किसने दिया था? ग्रेगर जॉन मेंडल ने। आपने देखा होगा कि उनमें से तीन नियम, पृथक्करण का नियम और प्रभाविता का नियम और स्वतंत्र अभिवन का नियम, ये जो तीनों नियम थे इन्होंने ग्रेगर जॉन मेंडल ने दिया था। ये अनुवांशिकता के नियम है, इन्होंने किसने दिया था? ग्रेगर जॉन मेंडल ने, तीनों, ठीक है। रॉबर्ट हुक ने आपकी केंद्र की खोज की थी और चार्ल्स डार्विन व जिराफ के बारे में कहते हैं, फांगो डिवरीज ने भी नहीं किया था, ये ग्रेगर जॉन मेंडल ने किया था। अगला क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में कौन सा पर्यावरण मित्र व्यवहार वाले कहलाते हैं? यानी निम्न में से कौन सा पर्यावरण मित्र व्यवहार वाले कहलाते हैं? जैसे कि बाजार जाते समय सामान के लिए कपड़े का थैला ले जाना, या कार्य समाप्त हो जाने के बाद लाइट तथा पंखे का स्विच बंद कर देना। जैसे कहते हैं कि कार्य समाप्त हो गया तो लाइट या पंखा उस कमरे में अगर कोई काम नहीं है तो बंद कर देना, तो क्या ये पर्यावरण मित्र का व्यवहार है? माँ द्वारा स्कूटर में विद्यालय छोड़ने की बजाय तुम्हारा विद्यालय पैदल जाना, या उपरोक्त सभी, यानी ये सारी चीज़ें पर्यावरण से मित्र वाले व्यवहार कहलाते हैं। जैसे बाजार जाते समय सामान के लिए कपड़े का थैला ले जाना। अगर हम मार्केट जाते हैं खाली हाथ चले जाएंगे तो फिर थैले वहाँ से पॉलीथीन लेनी पड़ेगी या तो मांगना पड़ेगा, यानी थैला ले जाना, ये भी आपका मित्रता या व्यवहार है। कार्य समाप्त हो जाने के बाद लाइट तथा अगर उसका काम नहीं है, फालतू में चल रहा है तो आपका बिल बढ़ेगा। अगर उसको बंद कर देंगे, लाइट या पंखा स्विच बंद करना, तो ये भी आपका एक मित्र या व्यवहार हुआ। माँ द्वारा स्कूटर से विद्यालय की छोड़ने के बजाय विद्यालय कैसे जाना, पैदल जाना। उपरोक्त में से सभी, इसका राइट आंसर क्या होगा? उपरोक्त में से सभी। अगला क्वेश्चन है इसमें, हमें वन एवं वन्य जीव संरक्षण क्यों करना चाहिए? वन संरक्षण देखेंगे। पहला क्वेश्चन इसमें, वो सॉरी क्वेश्चन है जो हाँ लिखने वाला भी तक आपके बहुविकल्पी चल रहे थे। वन संरक्षण के बारे में क्या है? वन संरक्षण इसलिए आवश्यक है क्योंकि वनों पर हमारे अनेक उद्योग आधारित है, यानी वन संरक्षण, वन हमारे जीवन में सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, इम्पोर्टेंट है। अगर वन नहीं रहेंगे तो जीवन भी नहीं रहेगा। बहुत सारी वन से ही आपको ऑक्सीजन की प्राप्ति होती है। पेड़ पौधे नहीं होंगे तो वन नहीं होगा, पेड़ पौधे से ही तो आपको ऑक्सीजन प्राप्त होती है। यानी कई सारे उद्योग धंधे भी वनों पर आधारित होते हैं। जैसे कि वन संरक्षण इसलिए आवश्यक है क्योंकि वनों पर हमारे अनेक उद्योग आधारित है, जैसे कागज़, दवाई, गोंद आदि। मृदा अपरदन में भी हमारे वन हमारी सहायता करते हैं, पक्षियों तथा जानवरों को स्थान देते हैं, इसलिए वन संरक्षण आवश्यक है। क्या है इसलिए वन संरक्षण आवश्यक है? वन वन्य जीव संरक्षण क्या है? पर्यावरण संतुलन के लिए वन्य जीव संरक्षण आवश्यक है। किसके लिए? पर्यावरण को संतुलित रूप से बनाए रखने के लिए आपका वन्य जीव संरक्षण आवश्यक है। अगला क्वेश्चन है, उपार्जित लक्षण किसे कहते हैं? इस सिद्धांत को किसने प्रस्तुत किया था? यानी उपार्जित लक्षण किसे कहते हैं, डेफिनेशन पूछ रहा है, और उसके सिद्धांत को किसने प्रस्तुत किया था। वातावरण के प्रभाव के कारण जीवधारियों में, वातावरण के प्रभाव के कारण जीवधारियों में जो विभिन्नताएं उत्पन्न होती हैं उन्हें उपार्जित लक्षण कहते हैं। क्या कहते हैं? उन्हें उपार्जित लक्षण कहते हैं। यानी वातावरण के प्रभाव के कारण, यानी जो आपका एटमॉस्फेयर होता है उसके कारण, उसके कारण आपकी जीवधारियों में जो विभिन्नताएं आती है ना, अलग कई प्रकार के परिवर्तन हो, उत्पन्न होते हैं, उन्हें ही उपार्जित लक्षण कहे जाते हैं। जैसे इस सिद्धांत की खोज किसने की थी? वेडिस्ट डी लैमार्क ने प्रस्तुत किया था। किसने किया था? डी लैमार्क ने। अगला क्वेश्चन है, पौधों में कायिक जनन की दो विधियों का वर्णन उदाहरण सहित उल्लेख कीजिए। पादपों में कायिक जनन की दो विधियां होती हैं, दो विधियों का वर्णन करना है, इनमें से दो ही विधियां पूछ रहा है, होती तो और भी है। पहली है जड़ों द्वारा। जड़ों में भोजन का संचय होता है। जड़ों पर अपस्थानिक कलिकाएं उपस्थित होती हैं। जड़ों पर क्या होती है? अपस्थानिक कलिकाएं उपस्थित होती हैं।
अनुकूल परिस्थितियों में यह नए पादप का निर्माण करते हैं। अनुकूल परिस्थितियों में क्या करते हैं ये जड़ें? नए पादप का निर्माण करते हैं, जैसे शकरकंद, शतावर आदि। पत्ती द्वारा है दूसरा, वन मिनट, पत्ती द्वारा मांसल पत्तियों से भोजन का संग्रह होता है। क्या होता है? पत्तियों द्वारा मांसल पत्तियों से भोजन का संग्रह होता है। यह पर्ण कलिकाओं का निर्माण करती हैं। क्या करती हैं? यह पर्ण कलिकाओं का निर्माण करती हैं और अनुकूल परिस्थितियों में यह नए पादपों का निर्माण करती हैं। उदाहरण जैसे बिगोनिया, घाव, पत्ता आदि। अगला क्वेश्चन है इसमें, अंतःस्रावी ग्रंथियां किसे कहते हैं? अंतःस्रावी, सॉरी वन मिनट, अंतःस्रावी ग्रंथियां किसे कहते हैं? किन्हीं दो प्रमुख अंतःस्रावी ग्रंथियों के नाम तथा उनमें स्रावित हार्मोन्स के कार्य भी लिखिए। बहुत अच्छा प्रश्न है, कई बार पूछा गया है आपका ये, और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन भी है। अन, क्या है अंतःस्रावी ग्रंथियां या फिर अंतःस्रावी ग्रंथियों को ही बोलते हैं नलिका विहीन ग्रंथियां। क्या बोलते हैं? नलिका विहीन ग्रंथियां। अंतःस्रावी ग्रंथियां उन ग्रंथियों को कहा जाता है जो अपने हार्मोन्स सीधे रक्त धारा में छोड़ देती हैं। वह अंत जो अपना हार्मोन सीधे किसमें छोड़ती हैं? रक्त धारा से छोड़ देती हैं। इन अंतःस्रावी ग्रंथियों को पहले एक दूसरे से पृथक समझा जाता था। मतलब पहले इन ग्रंथियों को एक दूसरे से क्या समझा जाता था? पृथक मतलब अलग समझा जाता था। किंतु अब ज्ञात हुआ है कि ये सब एक दूसरे से संबंध और पीयूष ग्रंथि मतलब एक दूसरे से संबंधित रहती हैं। ये कह रहे हैं इसमें पीयूष ग्रंथि तथा मस्तिष्क के मैले, सॉरी यहाँ पे थैलेमस है, ये मैलेमस लिखा है, उन थोड़ा मिस्टेक हो गया। पीयूष ग्रंथि तथा मस्तिष्क का थैलेमस भाग उनका संबंध स्थापित करते हैं। अतः मस्तिष्क की अंतःस्रावी तंत्र को केंद्रक कहते हैं। मस्तिष्क के अंतःस्रावी केंद्र को क्या कहते हैं? अंतःस्रावी तंत्र को केंद्र कहते हैं। अगला है, सॉरी इसी में आगे है, हार्मोन स्रावित से हार्मोन स्रावित से होने वाली नलिका विहीन ग्रंथियों को अंतःस्रावी ग्रंथियां कहते हैं। अभी हमने आपको बताया भी था कि अंतःस्रावी ग्रंथियों को ही नलिका विहीन ग्रंथियां भी कहते हैं, यानी हार्मोन से स्रावित करने वाली नलिका विहीन ग्रंथियां को अंतःस्रावी ग्रंथियां कहते हैं। अतः स्रावी ग्रंथियों में वाहिकाएं नहीं होती, अतः ये अपना हार्मोन सीधे रुधिर में स्रावित करती हैं। कहाँ पे करती है? सीधे रुधिर में स्रावित करती हैं। दूसरी है पीयूष ग्रंथि। पीयूष ग्रंथि में ऑक्सीटोसिन नामक हार्मोन्स पाया जाता है और इनका कार्य क्रमशः क्रमशः वृक्क नलिकाओं को वृक्क नलिकाओं के दूरस्थ भाग में जल अवशोषण को बढ़ाना है। तीसरा है थायराइड ग्रंथि।
तीसरा है थायराइड ग्रंथि। आपका देखेंगे इसमें थायराइड ग्रंथि में क्या होता है, इसमें थायरॉक्सिन हार्मोन्स पाया जाता है। थायराइड ग्रंथि में कौन सा हार्मोन्स पाया जाता है, या इसमें थायरॉक्सिन हार्मोन्स पाया जाता है। पीयूष ग्रंथि में ऑक्सीटोसिन नामक का पाया जाता था। थायरॉक्सिन हार्मोन्स पाया जाता है और यह हार्मोन शरीर की उपापचयी क्रियाओं का नियमन तथा नियंत्रण करता है। क्या करता है? यह क्रिया शरीर के उपापचयी तथा उपापचयी क्रियाओं का नियंत्रण तथा नियमन करता रहता है। आशा करते हैं आपको समझ में आ रहा है। अगर कोई चीज़ समझ में नहीं आती है तो कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स के माध्यम से समझ सकते हैं। आप कमेंट्स भेजिए, हम आपको अगले वीडियो में बताने की ज़रूर कोशिश करेंगे, क्योंकि लगभग लगभग सब एक दूसरे से क्वेश्चन हर सेट में मैच कर रहे हैं। अगला इसमें जनसंख्या विस्फोट क्या है, जनसंख्या वृद्धि में होने वाली हानियां तथा बचाव का संक्षेप में वर्णन कीजिए। यानी जनसंख्या विस्फोट क्या है, देखेंगे यहाँ पे किसी सेल विशेष में जनसंख्या का उस स्थिति तक बढ़ जाना, सॉरी यहाँ सेल नहीं क्षेत्र है, किसी क्षेत्र विशेष में, किसी भी क्षेत्र में विशेष में जनसंख्या का उस स्थिति तक बढ़ जाना, जनसंख्या का उस स्थिति तक बढ़ जाना, उस क्षेत्र में उपलब्ध खाद्य पदार्थ, जल तथा अन्य प्राकृतिक संसाधन में जनसंख्या के लिए अपर्याप्त हो जाए तो उसे जनसंख्या विस्फोट कहते हैं। यानी उस क्षेत्र में बढ़ जाना जहाँ पे किसी भी साधन में उपलब्ध ना हो पाए, प्राकृतिक संसाधन में के भी कमी आ जाए, अपर्याप्तता की मात्रा आ जाए, उसे क्या कहते हैं, जनसंख्या विस्फोट कहते हैं। जनसंख्या वृद्धि से उत्पन्न होने वाली हानियाँ, पहले इसमें शिक्षा व्यवस्था की समस्या कम होने से बढ़ती जनसंख्या के कारण बच्चों की पढ़ाई के लिए प्रवेश पाना भी क्या हो गया है, कठिन हो गया। देखते होंगे कि जहाँ पे ज़्यादा बच्चे होंगे वो ज़्यादा अच्छी और ज़्यादा अच्छे उच्च स्कूलों में शिक्षा नहीं दिला सकते, इसीलिए कम होने पर जनसंख्या के कारण को बच्चों की पढ़ाई के लिए भी प्रवेश पाना कठिन हो गया है। जैसे कि दूसरा है रोजगार की समस्या, बढ़ती हुई जनसंख्या बढ़ती हुई जनसंख्या के अनुपात में रोजगारों की संख्या में वृद्धि पर्याप्त मात्रा में हो रही है। यानी बढ़ती हुई जनसंख्या के अनुपात में रोजगारों की संख्या में वृद्धि पर्याप्त नहीं है, जिससे बेरोजगार की समस्या भी बढ़ती जा रही है। यानी बेरोजगार की समस्या भी उत्पन्न होती है, ज़्यादा जनसंख्या के कारण बेरोजगारी की समस्या भी आ जाती है। अगला है खाद्य पूर्ति की समस्या। अगर जनसंख्या बढ़ेगी तो अनुपात में खाद्यान्नों का उत्पादन भी कम हो रहा है, जिसके कारण लोगों को खाद्य सामग्री कम मात्रा में उपलब्ध हो पा रही है। पौधों में पानी के संवहन का चित्रीय निरूपण कीजिए, वर्णन की कोई आवश्यकता नहीं, यानी पौधे में पानी के संवहन का चित्रीय निरूपण, ये देख रहे हैं आप, पौधे में जल का चित्रीय निरूपण क्या है, फ्लोएम जाइलम कैसे पानी जाता है और कहाँ से ग्रहण होता है। ये रहा आपका चित्र।
देख रहे हैं इसमें मूल मूल रोम है ऊपर और नीचे की ओर यहाँ पे ये आपका जो भाग है, वन मिनट, ये जो भाग है आपका जड़ है, तो यहाँ पे फ्लोएम मतलब यहाँ से भोजन के खनिज तथा भोजन जाता है, जाइलम से जल ग्रहण करते हैं। ये है मांग कोशिकाएं और ये जो गोल आकार के हैं ये कार्टेक्स लिखे हैं, इनको वलकुट भी बोलते हैं या कार्टेक्स बोलते हैं। और ये मिट्टी के कण हैं जहाँ पे लिखा है मृदा के कण और वहीं पे कोशिकीय जल होता है। ठीक है, आशा कर रहे हैं कि समझ में आ गया होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। मानव की वृक्क नलिका की वृक्क नल मानव की वृक्क नलिका की संरचना का स्वच्छ एवं नामांकित चित्र बनाइए, वर्णन की आवश्यकता नहीं है। नहीं, वृक्क नलिका का यहाँ पे सिर्फ चित्र पूछे हैं, आप देख रहे हैं, और स्वच्छ उसकी कह रहे हैं वर्णन की आवश्यकता नहीं है। ये आपका रहा चित्र वृक्क नलिका का। ये अगला क्वेश्चन है इसमें स्वच्छ एवं नामांकित चित्र की सहायता से मानव हृदय की आंतरिक संरचना का वर्णन कीजिए, धमनी और शिरा में अंतर स्पष्ट कीजिए। देखेंगे हृदय की आंतरिक संरचना, अलिंद एवं निलय, फोसा ओवेलिस, महाशिरा, स्पंदन केंद्र, फुफ्फुस धमनी, महाकांड, ये अलग अलग पार्ट दिए हुए हैं जो कह रहा है इसमें हृदय के भाग के लिए। तो पहले देखेंगे अलिंद एवं निलय। मनुष्य के हृदय में कितने होते हैं? चार बेस में होते हैं, दो अलिंद और दो निलय। मानव हृदय की अनुलंब काट का अध्ययन करने पर मनुष्य के देखेंगे अलिंद एवं निलय के बारे में क्या है। मानव हृदय के अनुलंब काट का अध्ययन करने पर मनुष्य के मनुष्य के चतुष्क के हृदय में चार पूर्व बेस में अर्थात दो अलिंद तथा दो निलय दिखा देते हैं, यानी चार बेस में पाए जाते हैं, दो अलिंद और दो बेस्म और दो निलय भी होते हैं जो ओ सॉरी दो निलय और दो अलिंद पाए जाते हैं, उन्हीं को चार बेस्म कहते हैं। प्रत्येक ओर को अलिंद और प्रत्येक ओर निलय आपस में संबंधित होते हैं। दूसरा फेसा वैलियस यानी अंतरा अलिंदीय पट्ट के पश्च भाग एक छोटा सा अंडाकार गड्ढा होता है जो फोसा ओवैलियस कहलाता है। क्या कहलाता है? फोसा ओवैलियस। महाशिरा दाहिनी अलिंद से दो मोटी महाशिरा अलग अलग छिद्रों द्वारा खुलती है, उन्हें महाशिरा भी कहते हैं। अग्र तथा अग्र तथा पश्च महाशिरा दो होते हैं। अगला है श्वसन सॉरी स्पंदन केंद्र। दाएं अलिंद में महाशिराओं के छिद्रों के समीप शिरा अलिंद गांठ होती है। कहाँ होती है? दाएं अलिंद में महाशिराओं के छिद्रों के समीप सिरा अलिंद गांठ होती है, जो स्पंदन केंद्र या पेसमेकर कहलाती है। क्या कहलाती है? स्कंदन या स्कंदन केंद्र या पेसमेकर कहलाती है। अगला है फुफ्फुस एवं महाधमनी महाकांड, सॉरी फुफ्फुस एवं धमनी महाकांड। दाएं निलय से फुफ्फुस चाप निकलता है। किस निलय से निकलता है? दाएं निलय से फुफ्फुस चाप निकलता है, जो अशुद्ध रुधिर को फेफड़ों तक ले जाता है। कहाँ तक ले जाता है? अशुद्ध रुधिर को फेफड़ों तक ले जाता है। बाएं निलय से धमनी महाकांड चाप निकलता है, जो संपूर्ण शरीर में शुद्ध रुधिर को पहुंचाता है। कहाँ पहुंचाता है? संपूर्ण शरीर को शुद्ध रुधिर में पहुंचाता है। चलिए अगला क्वेश्चन है इसमें। चलिए सॉरी, यहाँ पे अगर आपको थोड़ा कंफ्यूजन हो तो फिर से बता दे रहे हैं कि क्या है, यानी संपूर्ण शरीर में शुद्ध रुधिर को पहुंचाता है। ठीक है, अब देखेंगे इसमें पूछ रहा है धमनी और शिरा में अंतर। धमनी और शिरा में क्या अंतर है? धमनी जो होती है तो वो रुधिर को शरीर से विभिन्न अंगों तक पहुंचाती हैं, और शिरा जो होती है ये शरीर के विभिन्न अंगों से रुधिर तक, हृदय तक, ये शरीर के विभिन्न अंगों से रुधिर को हृदय में ले जाती हैं। और धमनियाँ की भित्ति मोटी व लचीली होती है और शिराओं की भित्ति क्या होती हैं? पतली होती हैं। अगला नंबर इसमें अथवा में पूछा गया है कि प्रकाश संश्लेषण को परिभाषित कीजिए। प्रकाश संश्लेषण को, प्रकाश संश्लेषण को प्रभावित करने वाले कारकों का उल्लेख कीजिए। प्रकाश संश्लेषण की प्रकाशीय अभिक्रिया विधि को समझाइए। ये पूरा आपका सात नंबर में क्वेश्चन पूछे होगा, तो इसमें सारी चीज़ें बतानी है। पहले पूछ रहा है प्रकाश संश्लेषण, तो प्रकाश संश्लेषण के बारे में देखते हैं। पादपों द्वारा सूर्य की उपस्थिति में पादपों द्वारा सूर्य की उपस्थिति में जल तथा कार्बन डाइऑक्साइड की सहायता से स्वयं अपने भोजन का निर्माण करते हैं। यह प्रक्रिया क्या कहलाती है? प्रकाश संश्लेषण। या यानी पेड़ पौधे जो अपने स्वयं अपने भोजन का निर्माण करते हैं वह प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया कहलाती है। देखिए प्रकाश संश्लेषण को प्रभावित करने वाले कारक क्या हैं? सबसे पहला है प्रकाश। प्रकाश संश्लेषण की दर प्रकाश की उपस्थिति में अधिक होती है। प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के लिए सबसे महत्वपूर्ण कारक क्या होता है? सूर्य का प्रकाश होता है। जब सूर्य का प्रकाश नहीं होगा तो प्रकाश कहाँ से उत्पन्न होगा? पर्णहरिम, वे पत्तियां जिनमें पर्णहरिम अधिक मात्रा में पाए जाते हैं उनमें अधिक मात्रा में प्रकाश संश्लेषण होता है। यानी ऐसी पत्तियां जिनमें पर्णहरिम या इसी को बोलते हैं क्लोरोफिल अधिक मात्रा में पाया जाता है तो उसको क्या होता है? प्रकाश संश्लेषण पत्ती में अधिक होता है। कार्बन डाइऑक्साइड CO2 का प्रकाश संश्लेषण में प्रयुक्त होने वाला कच्चा माल है। CO2 क्या है? प्रकाश संश्लेषण में प्रयुक्त होने वाला कच्चा माल है। अतः वायु में CO2 की मात्रा क्या है? अतः वायु में CO2 की मात्रा बढ़ने से प्रकाश संश्लेषण की दर भी बढ़ जाती है।
अगला क्वेश्चन सॉरी अब इसी में अगला नंबर है जल। चौथा नंबर क्या है? कारक में जल। जल भी प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में एक कच्चे माल की तरह प्रयुक्त होता है। किसकी तरह? एक कच्चे माल की तरह प्रयुक्त होता है। इसमें प्राप्त हाइड्रोजन कार्बन डाइऑक्साइड का अपचयन करती हैं, अतः जल की मात्रा बढ़ने से प्रकाश संश्लेषण की दर बढ़ जाती है। क्या होती है? प्रकाश संश्लेषण की दर बढ़ जाती है। अगला है इसमें हेडिंग पूछा था प्रकाश की प्रकाशीय अभिक्रिया क्या है, तो देखेंगे प्रकाशीय अभिक्रिया की कार्यविधि क्या है। प्रकाशीय अभिक्रिया में निम्न क्रियाएं होती है। सूर्य की प्रकाश की ऊर्जा के कारण क्लोरोफिल के अणु सक्रिय हो जाते हैं। क्लोरोफिल के अणु क्या होते हैं? सक्रिय हो जाते हैं और उत्तेजित इलेक्ट्रॉन का निष्कासन करते हैं। किसका करते हैं? यानी जो इलेक्ट्रॉन उत्तेजित होते हैं उनका निष्कासन करते हैं और सक्रिय क्लोरोफिल की उपस्थिति में आवश्यक ऊर्जा प्राप्त कर जल के अणुओं का अपघटन हो जाता है। किसका होता है? जल के अणुओं का अपघटन हो जाता है, जिससे हाइड्रोजन तथा ऑक्सीजन प्राप्त होती हैं। क्या होती है प्राप्त? हाइड्रोजन तथा ऑक्सीजन। ये आपकी क्रिया रही। टू एच टू से जब कराएंगे तो हाइड्रोजन धनायन और हाइड्रोक्साइड आयन होगा। फिर हाइड्रोक्साइड को इधर लाएंगे तो H two O plus oxygen की मात्रा अलग होगी। प्राप्त ऑक्सीजन पौधे से बाहर निकल जाती है। जो ऑक्सीजन प्राप्त होती है वो क्या होती है? पौधे से बाहर निकल जाती है। ये आपका लास्ट क्वेश्चन रहा सात नंबर का इस सेट के लास्ट क्वेश्चन था। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। आपको जो कुछ ना समझ में आया हो तो कमेंट्स के में ज़रूर बताएं, अगले वीडियो में समझाने की कोशिश करेंगे। और लाइक करें, शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा। जो नए हों बच्चे वो सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।